Hello friends, welcome to our health association channel. Friends, अगर आपके बॉडी में बायोटीन की कमी हो या फिर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। फ्रेंड्स, आज मैं आपको bevon capsule के बारे में बताऊंगा। फ्रेंड्स, आज मैं आपको bevon capsule के ingredients, precautions, usages, side effect and mechanism of action इन सब के बारे में बताऊंगा ताकि आप अपने डेली लाइफ में इसका यूज कर सकें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इनके इंग्रेडिएंट्स की बात करते हैं कि bevon capsule के अंदर क्या क्या अवेलेबल होता है। तो इसके अंदर साइनाकोबालामिन अवेलेबल होता है, इसके अलावा इसके अंदर बायोटीन भी अवेलेबल होता है, इसके साथ साथ इसके अंदर आयोडीन होता है, इसके अलावा इसके अंदर नाइसिनामाइड भी अवेलेबल होता है, इसके साथ साथ इसके अंदर पैराडॉक्साइन भी अवेलेबल होता है। नाउ फ्रेंड्स, इसके uses की बात करते हैं कि bevon capsule को हम किस किस पर्पस में यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हो तो आप इसका यूज कर सकते हैं, या फिर आपके बॉडी में बायोटीन की कमी हो तो आप उसमें भी इसे ले सकते हैं। इसके अलावा आपको स्टोमच कैंसर हो तो आप उसमें भी इसका यूज़ कर सकते हैं, या फिर आपको ब्लड वेसल्स का प्रॉब्लम हो तो आप उसमें भी इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आपके बॉडी में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो तो आप उसमें भी इसका यूज कर सकते हैं। नाउ फ्रेंड्स, इसके बाद ऑफ एक्शन की बात करते हैं कि bevon capsule हमारे बॉडी में काम कैसे करता है। तो ये हमारे बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट के एक्शन को इंक्रीज करता है। इसके अलावा ये हमारे बॉडी में कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म के ग्रोथ को हमेशा नॉर्मल बनाए रखता है। नाउ फ्रेंड्स, हम इसके sideeffects की बात करते हैं जो कि जानना बहुत ही ज़रूरी है। कि अगर आप bevon capsule का यूज़ करते हैं तो आपको कॉन्स्टिपेशन हो सकता है या फिर आपको डिजनेस हो सकता है। इसके साथ साथ आपको बहुत ज़्यादा कमजोरी जैसा लग सकता है या फिर आपको एसोनोमिया हो सकता है। इसके साथ साथ आपको नौसिया हो सकता है। फ्रेंड्स, अगर आपको ऐसा कोई भी सिम्टम्स दिखे तो अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से जाकर कंसल्ट जरूर करें। नाउ फ्रेंड्स, हम इसके Precautions की बात करते हैं। अगर आप bevon capsule का यूज़ करते हैं तो आपको कुछ बातें हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए, जैसे कि आप इस कैप्सूल को खाली पेट ना लें, पहले आप सुबह उठकर कुछ डाइट लें, उसके बाद ही इसका यूज करें। इसके अलावा आप अल्कोहल को अवॉइड करें। आपको हमेशा ध्यान में रखना है कि अल्कोहल को बिल्कुल भी ना लें। इसके साथ साथ अगर आप बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में हो तो अपने डॉक्टर या फार्मेसी से जाकर सलाह लें, उसके बाद ही इसका यूज करें। इसके अलावा अगर आप प्रेग्नेंट हैं या प्रेग्नेंट की प्लानिंग कर रहे हैं तो आप इसका यूज ना करें। इसके साथ साथ अगर आप इसके इंग्रेडिएंट्स से एलर्जिक हैं, जो इंग्रेडिएंट्स मैंने आपको अभी बताया, तो आप इसका यूज ना करें, ये आपके बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल हो सकता है। सो फ्रेंड्स, ये तो थे bevon capsule के बारे में। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ आप इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। फर्दर मोर देन वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.